Hi, my name is Anurag Shrivastava और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। अभी देखो, इसमें ना एक तो ट्विस्ट है। अगर आपने इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे वीडियोस लाते रहते हैं जो कि आपको बहुत हेल्पफुल रहेंगे डेली लाइफ के लिए, ठीक है। और आपको अगर कोई भी नया वीडियो के लिए चाहिए है, जॉब से रिलेटेड या byjus से रिलेटेड या जिस भी चीज़ से रिलेटेड, तो प्लीज़ आप यहाँ पे नीचे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं एक परफेक्ट वीडियो बना के आपके लिए लेके आऊँगा। अभी जो आज का हमारा टॉपिक है ये है कि कंपनी हमसे रिजाइनेशन क्यों मांगती है, वो खुद क्यों नहीं हमें टर्मिनेट करती है। अगर वो टर्मिनेट कर देती है तो वो किस बेसिस पे हमें टर्मिनेट कर सकती है और हम उसके बिहाफ में क्या कर सकते हैं, है ना। तो इसके बारे में हम बात करेंगे आज के वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे फर्स्ट जो प्रॉब्लम आती है टर्मिनेशन में वो ये आती है कि आपसे कंपनी बोलती है आपको टर्मिनेट करना है, मेरे को आपकी शक्ल कर से नहीं देखना है, आपने इस टारगेट को पूरा नहीं किया है, आपने ये नहीं किया, आपने वो नहीं किया, आपने ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ऐसी दस ठो चीज़ें कंपनी आपको बोलती है। और फिर आपसे वो बोलती है कि आप रिज़ाइन करो कल के कल, या फिर अभी मेरे को रिज़ाइन आप भेजो अपना मेल पे। तो आपको ये भेजना है या नहीं भेजना है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। तो देखिए, सबसे सिंपल सी बात है, कंपनी आपसे ऐसे ही नहीं बोल सकती, उसके पास कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो आपसे रिजिग्नेशन मांगे। रिज़ाइन आप खुद करना चाहते हो, जब आपने खुद की उससे कर सकते हो तब आप करना है। अगर आपको किसी के भी फोर्स में आके रिज़ाइन करना रहता है तो आप उसके लिए एलिजिबल नहीं हो। आपको खुद से अगर आपको कंपनी में काम नहीं करना तो आप रिज़ाइन कर सकते हो, ये होता है। दूसरी बात, कंपनी आपको टर्मिनेट कर सकती है, और टर्मिनेट भी वो कब कर सकती है, जब उसके पास एक वैलिड रीज़न हो। आप तीन दो बेसिस पे आपको टर्मिनेशन हो सकता है, या तो आप परफॉर्म अच्छा ना करते हो, या फिर आपने कुछ मिसकंडक्ट किया हो जिसमें ऐसा लिखा हो जो, या फिर आपके जो ऑफर लेटर आपको इशू होगा उसमें आपको सब बताया गया होगा टर्मिनेशन किस किस बेसिस पे होता है। टर्मिनेट कंपनी लास्ट में करती है, जो सबसे लास्ट स्टेज होता है तब आपको टर्मिनेट करती है कंपनी। क्यों करती है? क्योंकि कंपनी को भी पता है उसने आपके ऊपर बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट किया, उसने आपको सिखाया है, सब कुछ करा है, आपको उसे एलिजिबल उसके यानी आपको वो कंपनी के लेवल पे लेके आए हैं, तो वो ऐसे आपको टर्मिनेट नहीं करेंगे। और आप खुद भी जब रिज़ाइन करते हो तो एचआर आपको रोकने की कोशिश करेगा कि नहीं करो नहीं करो, या फिर आपके यानी ऐसा कहेगा कि आपको वो बोलेगा कि थोड़े दिन और रुक जाओ कम से कम, ठीक है। तो हर कंपनी का होता है तीन महीने जो होता है वो प्रोविजनरी पीरियड होता है, यानी तीन महीने, दो महीने, एक महीने का प्रोविजनरी पीरियड होता है। byjus में जैसे मेरे साथ तीन महीने का, यानी तीन महीने तक हम लोग एक यानी एम्प्लॉय नहीं थे, प्रोविजनरी पीरियड में थे, तब आपको कंपनी निकाल सकती है या फिर आप खुद भी कंपनी को छोड़ सकते हो, ये दोनों कंपनी के पास ऑप्शन रहते हैं। लेकिन तीन महीने होने के बाद में कुछ कंपनीज की खुद का यानी पॉलिसीज़ रहती है जो आपके ऊपर आ जाती है, जैसे कि आपको कंपनसेशन देना होगा अगर टर्मिनेट करता है कंपनी आपको, तो अगर वहाँ पे आपको जॉब लेटर में, ऑफर लेटर में एक चीज़ लिख के आ रही कंपनसेशन की, कंपनी को इतना आपको कंपनसेट करना पड़ेगा अगर आप टर्मिनेट होते हो, तो आप उसके लिए एलिजिबल हो जाते हो। तो तब जाके कंपनी आपसे resignation मांगेगी, रिज़ाइन करने बोलेगी, तो आपको तब नहीं करना है। मेरे हिसाब से तो आपको खुद से करना नहीं चाहिए रिज़ाइन। मैंने क्योंकि ये नहीं किया, मैंने पहले अपने एचआर से बैठ के बात किया कि मेरे को पैसा चाहिए, मेरे को कंपनसेशन चाहिए, मैं आपको रिज़ाइन दे रहा हूँ पर मेरे को कंपनसेशन चाहिए, ठीक है। तो ऐसे करके मैंने एचआर से बात करके ही रिज़ाइन किया हूँ। अगर आप, आप जाना ऑफिस छोड़ दियो या फिर आप यानी टर्मिनेट हुए तो आप क्या कर सकते हो, कंपनी क्या करेगी, आपको एक तरह से और निकाल सकती है जॉब से। Resignation Or Termination के बीच में एब्सकॉन्ड की पॉलिसी आती है, यानी आप एक नोटिस यानी कुछ नहीं बताया और आप घर पे बैठ गए जाके, ठीक है, आप नहीं जा रहे ऑफिस। कई सारे लोग ऐसा करते हैं, वो नहीं जाते हैं ऑफिस। तो वहाँ पे क्या होता है, आपका वो आप एक मेल ड्रॉप कर दो वहाँ पे अपने ऑफिस में कि मैं नहीं आ पा रहा हूँ, मैं नहीं आ सकता हूँ, मैं ऑफ मैं ऑफ में हूँ या फिर मैं छुट्टी पे हूँ। तो क्या होगा, आपका एचआर आपको एब्सकॉन्ड नहीं बता पाएगा, आप वहाँ से डिसकंटिन्यू नहीं हुए, आप एक वेकेशन पे या छुट्टी पे गए हो, ये आप वहाँ पे प्रूव कर दो। अब कंपनी क्या करेगी, या तो वो उस बेसिस पे आपको टर्मिनेट कर देगी, या तो फिर फिर आपके या तो फिर वो आपके एचआर का फ़ोन आने लगेगा, मैनेजर का फ़ोन आने लगेगा, यार तुम रिज़ाइन दो, रिज़ाइन दो। आपको तभी भी रिज़ाइन नहीं देना, आप उसको कंपनी में होल्ड पे रखना है उस चीज़ को। एचआर आपको खुद ही वहाँ से टर्मिनेट कर देगी। और किस बेसिस पे करेगी, Termination का बेसिस होगा एब्सकॉन्ड, यानी आप, आप यानी एब्सकॉन्ड का पॉल तब तब एब्सकॉन्ड नहीं होगा, क्योंकि आपने क्या किया, आपने प्रायर नोटिस दे चुका है, अपने मेल आईडी से आपने एचआर को, आप मैनेजर को लूप पे रख के एक मेल भेज चुके हो कि मैं मैम अभी आ नहीं पाऊंगा। उस बेसिस पे आपको अगर वो करते हैं टर्मिनेट तो उसमें आपको कंपनसेशन मिलेगा, वहाँ पे आपको कंपनसेट किया जाएगा। तो हमारा मेन फोकस कंपनसेशन पे रहेगा कि हमें अगर हम किसी जॉब को छोड़ ही रहे हैं तो हम वहाँ से कंपनसेशन की वो लेके छोड़ें ना, ये हमारा मेन फोकस पे रहना चाहिए। तो तब आपको कंपनसेट वहाँ से किया जाएगा, ठीक है। एब्सकॉन्ड, अगर आप एब्सकॉन्ड बताने के लिए अगर आपके एचआर ने आपकी ईमेल आईडी को भी यानी बंद कर दिया है, क्योंकि ऐसा होता है, एचआर क्या करेगा, आपकी ईमेल बंद कर देगा, ईमेल आईडी का एक्सेस बंद कर देगा, ठीक है। फिर आप तो मेल भी नहीं भेज सकते, तो फिर आप कैसे बता पाओगे, कैसे आप नोटिस दे पाओगे कि मैं छुट्टी पे हूँ, अब बिना बताए नहीं भागा हूँ, या फिर मैं कहीं ऐसा मिस्टर इंडिया नहीं बन गया हूँ, मैं छुट्टी पे हूँ। तो आपको क्या करना है, अपने ऑफिस के एड्रेस पे एक यानी वो भेज देना है, एक राइटिंग में लेटर भेज देना है, ठीक है, एप्लीकेशन भेज देना है। एप्लीकेशन का आपको मेल, एप्लीकेशन का एक फ़ोटोकॉपी, साथ ही में जो आपने सेंड किया है ऑफिस में तो उसका आपको पोस्ट ऑफिस से एक ठो वो मिलेगा, यानी रिसिप्ट मिलेगी, वो आपको संभाल के रखना है, ताकि अगर आगे चल के एब्सकॉन्ड का आपको बनाए केस तो आप वहाँ पे कोर्ट में जाके या लेबर ऑफिस में जाके आप कंप्लेंट दर्ज करा पाओ कि मैंने इनको ऐसा मेल भेजा था, उसके बाद में मेरा एब्सकॉन्ड का केस बन के मेरे को वहाँ से निकाला गया।
ठीक है। तो ये जो है ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके बेसिस पे आपको कर सकते हो। और कई बार क्या होता है, कंपनी में ऐसे लोग वहाँ टिक जाते हैं जो कि हमसे कम परफॉर्मेंस दे रहे हैं, उनको रख लिया जाता है और हमको बोला जाता है कि आप टर्मिनेट हो गए या फिर आपको रिज़ाइन देना पड़ेगा, आपका परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है। तो भी आप वहाँ पे लेबर ऑफिस में कंप्लेन कर सकते हो, टर्मिनेशन को चैलेंज कर सकते हो कंपनी के। तो ये कई सारी चीज़ें रहती हैं जो कि आपके काम आ सकती हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो टर्मिनेशन या फिर रिज़ाइन के बीच में, रिज़ाइन आपको तभी करना है जब आप खुद ऑफिस में काम करना ना चाहो और आपको कोई मतलब ना रहे और आपके पास एक जॉब हो, तब आप रिज़ाइन करो। अदरवाइज़ आपको रिज़ाइन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप एब्सकॉन की एब्सकॉन में भी नहीं आ सकते। मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से आपको एब्सकॉन को फेस करना है, आपको प्रायर नोटिस देके घर पे आना है। ऐसा नहीं होना कि आप चुपचाप बैठ गए, फ़ोन रिसीव करना बंद कर दिया या फिर आप, तो फिर आपको एब्सकॉन की पॉलिसी बना के वो लोग निकाल सकते हैं और उस उसमें आपको एफ एन एफ भी नहीं मिलेगा ना आपको ऑफर लेटर। टर्मिनेशन के टाइम पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। और वहाँ पे इतनी बड़ी भी कोई ऐसा रहता है कि टर्मिनेशन से लोग डरते हैं कि यार टर्मिनेट मैं हो जाऊँगा तो मेरे को दिक्कत होगी, यार ऐसा कुछ नहीं होता। टर्मिनेशन में भी बहुत सारे अलग अलग चीज़ होती है, परफॉर्मेंस बेस हो सकता है टर्मिनेशन, या फिर यानी ऐसा हो सकता है कि आप बहुत देर से रिपोर्ट ना किए हो ऑफिस में, तो आप वहाँ जाके दूसरी जब कंपनी में आप ट्राई करोगे तो वहाँ टर्मिनेशन की वजह पूछेंगे आपसे कि आपको टर्मिनेट किया गया था, तो आप वहाँ बता सकते हो कि मैं परफॉर्मेंस ओरिएंटेड था, मैं परफॉर्मेंस कर रहा था, पर एक महीने की परफॉर्मेंस ना होने की वजह से मेरे को वहाँ से निकाला गया। आप ये चीज़ वहाँ पर बता तो सकते हो, है ना। और दूसरा क्या रहता है कि आपको अगर उन लोगों ने घर पे बैठ गए हो आप जाके उस वजह से हुआ तो आप वहाँ बता सकते हो कि कुछ मेडिकल रीज़न था, इस वजह से मेरे को वहाँ से टर्मिनेट किया गया, मैंने रिज़ाइन इस वजह से नहीं दिया था कंपनी में कि मैं उस कंपनी में काम करना चाहता था और मैं कंपनी के लिए ओरिएंटेड था। तो इससे आपका वहाँ पे आगे चल के ऐसा समझ में आएगा कि हाँ ये कंपनी को लेके बहुत ज़्यादा सीरियस रहता है बंदा, तभी इसने वहाँ पे नहीं किया तो इसको और इसको टर्मिनेशन आया था। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, मैं होप सो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर आपको कोई भी यानी यानी कोई भी आपको अगर शक हो या फिर कोई भी आपको क्वेश्चन हो तो वो मेरे को आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं उसका आंसर देने की या फिर उसके ऊपर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। तब तक के लिए साइनिंग ऑफ Anurag Shrivastava. और हाँ, रुको रुको रुको, इसको subscribe ज़रूर कर देना मेरे चैनल को। तब तक के लिए थैंक यू.